को फ्रेंड्स वेरी गुड मॉर्निंग आयम कमल सिंगला दिस इस माई थर्ड बिलोग आपको मेरा फस्ट बिलोग बहुत ही अच्छा लगा उस पर बहुत ही अच्छे व्यूज आया है आपका वेरी वेरी थैंक यू फस्ट ब्लोग में मैं अपने वारे में इंस्रोमेशन ब बनाने में क्या मेरा मोटिव है क्यों मैं अपना चैनल क्रेट किया है किस बारे में मेरा चैनल में अपना बनाया है और सेकिन ब्लोग में मैं आपको अपने गैजट्स के बारे में बताया था क्या मैं अपनी ब्लॉगिंग के लिए ब्लॉगिंग करते समय क्या क्या मैं अप आपको बहुत ही अच्छा लगा उस पर भी बहुत ही अच्छे कमेंट आए बहुत ही अच्छे व्यूज आए आपका वैरी वैरी थेंक यू बेरी मच और सेगने ब्लोग में मैं अपना expression वीवोच्षिंव वारे में आपका अन्बोक्सिंग की थी क्या मैं क्यूंकि मैं जो अपनी ब्लॉगिंग के लिए मैं अपना कैमरा जूज करने वाला हूं वो भी वो X50 का है और अब भी जो शूट हो रहा है वो भी X50 के साथ ही हो रहा है और अब मैंने अपने दो प्रड़क्ट और प्रचेस किया है अब जो उनसे क्रीद किये हैं एक मेरा गोरिला ट्राइपोड है जिस पर मैं अपना कैमरा जो अपना मॉइल है वो माउंट करूंगा और सेकिंड मेरा जो है एक माइक है उसमें जो माइक है माइल के उपर माउंट होगा उसकी मैं हम आज इस वीडियो में अन्बोक्सिंग क से जल्दी से जल्दी कोविड़ 9 का सभाया हो तो चलो भाई लोग पहले फ़रब से पहले यही रुक्यस्ट है आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करें तांकि मेरी हर एक नोटिफिकेशन आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल स अन्बोक्सिंग करते हैं माइक की। ये मैंने पहले ही अन्बोक्सिंग कर चुक्या था यह बहा का MM1 है इस में देखते हैं बोया ने हमें इस बोक्स में क्या-क्या दिया है । इसमें भाई है एक तो में माइक मिल जाता है mm1 ब्याकर यह कब एक बेंड शिल्ड मिल जाती है इसमें बिंड शिल्ड का क्या है मिन मोटीव जो हम इसमें बोलरहे हैं वो ही direct आपकी वाज़ करेगा जो अनसेसरी वाइस होगी जैसे क्रारून में हम करेंगे तो उसको ये निकाल देगा जो हमारी असली बवाइज होगी वही रोड करेगा ओर इसको हम मैं इसमें माउंट कर देता हूँ इसमें लगा देता हूँ तो यह ऐसे माउंट होगा और एक इसमें हमें एक वाएरु मिल जाती है जो हम इसको DSLR को भी DSLR में लगेगी यह इसका stand मिल जाता है जो यहाँ पर हम लगा सकते हैं ये ऐसे लगे जाता है ये और एक हमें स्मार्पोन के लिए वाहर मिल जाती है जो हम स्मार्पोन इसको यूज कर सकते हैं ये mike इसलिए फैदा है एक तो ये brand है वया mm1 का और second thing इसमे तो इसमें एक पाउच मिल जाता है जिसे हम सेकिंड टाइम जैसे हम यूज करते हैं और एक भाई यह बिल मिला है जो कि मेरे नाम पर है एमजोंसे यह भाई मुझे तकरीवन अठारा सो पड़ा है एमजोंसे और सेकिंड हम तो सेकेंड तिंग जो हमने लिये है जलांजी का ट्राइपोड है इसके हम हkien यह जुलांजी कंपनी की है जुलांजी कंपनी ब्रेंड है कोई साप वीडियो नहीं है लेकिन जो जह मनें खरीदा है आपको मैं । एक्ट्व घान चाहता हूं कि यह जुलांजी का इट राइपाइपोड खरीदें, क्योंकि इसमें best thing क्या है ये आपको best thing इसमें क्या है इसमें mic लगने के लिए बिल्कुल place बना हुआ है ये कारण है इसका खरीदने का purchase करने का और सबसे thing main ये क्या है इसको हम यहां पर इसका जो nut लगा हुआ है इसको हम खोल कर जैसे मर्जी 360 डिगरी पर जैसे आपको चाहि पर लगा सकते हो और second third thing क्या है ये flexible है जैसे भी आप चाहिए tripod जैसे भी मोड सकते हो जैसे भी आप जैसे भी चाहिए कर सकते हो तो इस पर में एक आपको मॉइल लगा कर दखाता हूं कैसे ये setup बनेगा एक मॉइल है मेरे फ्रेंड का है जैसे इसको हम मॉंट करेंगे मॉं टाइट हो गया है और यह यह बायर है एक मॉइल पर लगई और एक मॉइल एक माइक पर लगए यह आपका ब्रदर सेटप बन गया है complete सेटप बन गया है ठीक है इसके बाद आप जहां मर्जी जैसे मर्जी इसको फोल्ड करकर जैसे वी चाहों आप अपनी ट्रैवलिंग ब बोल रहे हो वो इसको सिदा इसको कैश करेगा और जैसे आप जैसे वी चाहों ऐसे जैसे वी आप चाहों उसका आप जो पिछे आपकी बैक्राउंड है उसका आप एंगल ले सकते हो अपने मॉइल से तो ब्रदर यह मेरा एक नया सेटप बन चुका है आगे वाली मेरी करकर आपको